अच्छा, कल हमने जो है वो यहाँ तक जो है वो प्रॉब्लम्स डिस्कस किए थे, ठीक है। अब Conditional Probability के कुछ प्रॉब्लम्स हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो ये है हमारे पास, you are meeting a young family with two children, what is the probability that those are two girls, ठीक है। तो हमने देखा था कि हमारे पास जो सैंपल स्पेस बनेगा वो बिल्कुल ऐसा ही है जैसे हम टू कॉइन टॉस के लिए सैंपल स्पेस बनाते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि probability ऑफ, uh, अच्छा sample space total possible outcomes कितने हैं, ये हमारे पास है फोर, ठीक है। और ऐसा आउटकम जिसमें दोनों गर्ल्स हों वो हमारे पास सिर्फ एक है, तो इसको हम n of A equals to one और probability जो है वो हो जाएगी वन ओवर फोर, ठीक है। Probability of having both the girls ये हमारे पास वन ओवर फोर हो जाएगा, ठीक है। सिमिलरली अब देखें यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, फैमिली हैज टू चिल्ड्रंस, ठीक है। ये जो है ना पैराडॉक्स कहलाता है, ये जो प्रॉब्लम है ये पैराडॉक्स कहलाता है, ठीक है। आ, इस प्रॉब्लम के अगर आप मतलब देखेंगे तो बहुत सारे सॉल्यूशंस आपको मिलेंगे, आ, मगर इसी इसी बुक के अंदर, जिस बुक से ये प्रॉब्लम है उसी में एक्सरसाइज का क्वेश्चन भी है इसी के ऊपर, और उसने बताया भी है बुक में, अगर आप लोग पढ़ेंगे तो यानी मिसकन्फ्यूजन है इसके अंदर काफ़ी लोगों को आ, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हुए, ठीक है। हम डिफरेंट तरीकों से सॉल्व करते हैं, यानी इसको Conditional Probability के थ्रू सॉल्व करते हैं और बहुत से डिफरेंट तरीकों से सॉल्व करते हैं। और कुछ इन्फॉर्मेशन का भी जो है इसमें इशू है कि जो इन्फॉर्मेशन यानी कि यहाँ पे सिंपली ये कह दिया गया है कि दो चिल्ड्रंस हैं, ठीक है, और पहला जो है वो आपको पता है कि बॉय है, तो दूसरे के भी बॉय होने की क्या probability होगी, ठीक है। तो अब देखें इस केस में तो बड़ा सिंपल है, हमें पता है कि <clears throat> कोई भी जो है वो बर्थ होगी बॉय और गर्ल की, अगर हम ये समझते हैं कि ये क्या कहते हैं तो यानी कि इनका जो जिस तरह हेड टेल में हम कहते हैं कि इनका आउटकम जो है वो पॉइंट फाइव हेड का है और पॉइंट फाइव जो है वो टेल का है, यानी फिफ्टी परसेंट चांस हेड आने का है, फिफ्टी परसेंट चांस टेल आने का है। और इसी तरह अगर हम इसमें भी यही चीज़ देखें कि अगर नॉर्मली फिफ्टी परसेंट चांस है कि बॉय हो और फिफ्टी परसेंट चांस है कि गर्ल हो, तो अब यहाँ पे देखें यहाँ पे है टू चिल्ड्रंस, ठीक है, तो you met one of them, अब एक आप जानते हैं कि वो जो है वो बॉय है, ठीक है ना। What is the probability that the other child is also a boy, तो जाहिर सी बात है कि अदर चाइल्ड, अब पहला आपको पता चल गया कि बॉय है, ठीक है, तो अदर चाइल्ड के बॉय होने की या गर्ल होने की जो probability होगी वो हाफ हाफ होगी, ठीक है ना, इक्वल होगी, जाहिर सी बात है। बॉय होने की भी probability हाफ होगी और गर्ल होने की probability भी हाफ होगी। मगर इसको जो है वो कुछ लोग मिस कंफ्यूजन में जो है वो दूसरे तरीके से सॉल्व करते हैं या इसमें वो Conditional probability यूज़ करते हैं। तो इसमें ये नहीं करना आपने, सिंपल आपको ये पता है कि पहला जो है वो बॉय है, तो दूसरा जो गर्ल या बॉय होने की probability सिंपल हाफ होगी, ठीक है, फिफ्टी फिफ्टी है। अच्छा, इसमें है आपके पास there are twenty computers in a store, among them fifteen are brand new and five are refurbished, ठीक है। आपके पास टोटल जो है वो फिफ्टीन कंप्यूटर्स हैं, ठीक है, और five are refurbished, sorry twenty computers हैं टोटल, ठीक है। टोटल कंप्यूटर्स आपके पास ट्वेंटी हैं, ठीक है। इसमें से ब्रांड न्यू जो है वो आपके पास फिफ्टीन है और रिफर्बिश्ड जो है वो आपके पास फाइव है। Six computers are purchased for a student lab, ठीक है। सिक्स कंप्यूटर्स जो है वो उन्होंने परचेज किए हैं। अच्छा, सिक्स कंप्यूटर्स जो है उन्होंने परचेज किए हैं, ठीक है। और from the first look they are indistinguishable, so the six computers are selected at random. Compute the probability that among the chosen computers two are refurbished, ठीक है। तो हमें ये probability निकालनी है कि जो छः उसने चूज किए हैं बीस में से कंप्यूटर्स, उसमें से जो है वो आ, क्या कहते हैं तो आ, क्या probability होगी कि टू जो है वो रिफर्बिश्ड होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो इसका हम आ, ये देखेंगे कि टोटल पॉसिबल आउटकम्स कितने हैं, ठीक है। टोटल पॉसिबल आउटकम्स से मतलब ये है कि आपके पास बीस कंप्यूटर्स हैं, उसमें से आपने छः सेलेक्ट करने हैं, तो इसका मतलब ये है कि बीस में से छः चूज करने हैं। अब ये चूज करने का प्रॉब्लम है, यानी कॉम्बिनेशन का प्रॉब्लम है कि बीस में से छः आप किस तरह चूज कर सकते हैं। पहले तो सिंपली हम टोटल जो है वो आउटकम्स निकालेंगे, ठीक है। तो टोटल आउटकम्स यानी कितने वेज हैं कि हम छह कंप्यूटर्स बीस में से चूज कर सकते हैं, तो वो होगा सिंपल ट्वेंटी सी सिक्स, ठीक है। यानी बीस में से हमने छः छः कंप्यूटर जो है वो चूज करने हैं। इसको हम यहाँ पे देख लेते हैं, ठीक है, ट्वेंटी चूज सिक्स, ठीक है। अच्छा, ट्वेंटी चूज सिक्स आप अगर करेंगे तो इसका आपके पास रिजल्ट जो आएगा वो आएगा ट्वेंटी चूज सिक्स। एक कैलकुलेटर कीजिएगा ज़रा अगर है तो।
Three eight seven six zero.
Three eight seven six zero, अच्छा।
Three eight seven six zero, ठीक है। और अब आपके पास इसमें जो है दूसरी चीज क्या है, हाँ पंद्रह ब्रांड न्यू है, ठीक है, और पांच रिफर्बिश्ड हैं। तो अगर पांच रिफर्बिश्ड हैं और टू आपने सिलेक्ट करने हैं तो पांच में से दो रिफर्बिश सिलेक्ट करने के जो आपके पास पॉसिबल आउटकम्स होंगे होंगे फाइव चूज टू, ठीक है। Five choose two, five choose two का रिजल्ट बताइएगा, टेन, ठीक है। अच्छा, अब टोटल आपने सिक्स सिलेक्ट किए हैं और टू आप कह रहे हैं कि रिफर्बिश्ड होंगे, ठीक है, यानी टू रिफर्बिश्ड की probability, तो जो बाकी हैं चार वो क्या होंगे, वो ब्रांड में, ब्रांड न्यू में से होंगे, तो उनकी जो पॉसिबल आउटकम होंगे वो कितना होगा, fifteen C four. Fifteen C four देखिएगा जरा, इसका रिजल्ट बताएं,
Thirteen sixty
thirteen
sixty five.
Sixty five, ठीक है। तो अब जो टोटल probability होगी वो क्या होगी, five choose two multiply by fifteen choose four divided by twenty choose six, ठीक है। यानी कि दो आपके पास रिफर्बिश है, ठीक है, और चार आपके पास ब्रांड न्यू है। इसी प्रॉब्लम को वो इस तरह से ही पूछ सकता था कि चार ब्रांड न्यू होने की क्या probability हो सकती है, तो उसके लिए भी यही काम करना पड़ता आपको, ठीक है। यानी probability सेम आएगी, दो रिफर्बिश आए या चार ब्रांड ब्रांडेड आए, ठीक है ना। इन दोनों की probability जब आप कैलकुलेट करेंगे तो इसी तरह से होगी, सेम आएगी। ये जरा कैलकुलेट कीजिएगा total, thirteen sixty five times ten divided by three eight seven six zero.
Four fifty five over twelve ninety two.
नहीं नहीं, इसको पॉइंट में बताएं,
Zero point three five.
Zero point three five. तो probability of getting two refurbish computer, हाँ zero point three five two ये probability होगी गेटिंग टू रिफर्बिश कंप्यूटर्स या गेटिंग फोर ब्रांडेड कंप्यूटर्स, ठीक है, सेम होगी probability दोनों केसेस में।
Zero point three five two.
तो ये एक कॉम्बिनेशन का प्रॉब्लम था, तो आपको थोड़ा सा कॉम्बिनेशन का भी यहाँ पे आइडिया हो जाएगा। उसके बाद इसी टाइप का एक और प्रॉब्लम है, मैंने आपको नोट्स शेयर किए थे उसके अंदर भी हैं ये प्रॉब्लम्स, कुछ इसी टाइप के हैं, मैं चाह रहा था वो भी आप देख लें। जैसे ये है, अब इसने इसको थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से किया हुआ है, अगर इस तरीके से भी आप कर सकते हैं इसको, ठीक है। Suppose that there are hundred PCs and five of which are malfunctioning, ठीक है। We pick three from them at random, what is the probability that all three work properly, यानी सारे के सारे जो हैं वो प्रॉपर वर्क करें, उसकी probability निकालनी है। तो सौ में से आपने फाइव चूज किए हैं, ठीक है, सॉरी सौ में से आपने तीन चूज किए हैं जिसमें से पांच मेल फंक्शनिंग है, ठीक है। It means that ninety five, ninety five जो है वो ओके हैं और फाइव जो है वो मेल फंक्शनिंग है, ठीक है, और थ्री आपने चूज किए हैं। तो probability पूछ रहा है, जो तीन आपने चूज किए हैं क्या probability होगी कि वो तीनों के तीनों जो है वो प्रॉपरली वर्क करेंगे। तो सबसे पहले आप जब पहला पीस जो है वो चूज करेंगे, तो पहला पीस चूज करेंगे तो उसके आ, मतलब सही सही पीस के मिलने की जो probability होगी वो होगी 95 ओवर 100, सही है, क्योंकि आपके पास टोटल जो सही पीसेज हैं वो 95 है और टोटल पीसेज 100 है, ठीक है। तो पहले सही पीस आने की जो probability होगी वो क्या होगी आपके पास 95 ओवर 100 होगी, ठीक है, जिसको हम पी ऑफ ए वन कह रहे हैं। ए वन बेसिकली आपके पास फर्स्ट पीस है, ठीक है। इसी तरह से अब पहला पीस चूज हो गया, यानी एक निकल गया, अब आपके पास 99 रह गए, ठीक है, टोटल 99 रह गए और सही वाले 94 रह गए, ठीक है ना। जाहिर सी बात है एक पीस निकल चुका, ये हमने एक पीस निकाल लिया। अब दूसरे पीस की यानी probability of A2 given that A1, A1 has been chosen, ठीक है, इसका मतलब यह है given that probability of A2 given that A1, A1 मतलब has been chosen, A1 अब आपके पास गिवन है, ठीक है ना, A1 आपके पास आ चुका हुआ है। तो अब probability क्या होगी A2 की, 94 ओवर 99, यानी A2 यानी दूसरा जो पीस है वो भी करेक्ट सही मिले, उसकी probability होगी 94 ओवर 99, क्योंकि A1 already आपके पास गिवन है, ठीक है, निकाल चुके हैं हम। सिमिलरली अब probability of A3, probability of third piece के वो भी ठीक आए, वो क्या होगा 93 ओवर 98 होगा। इसको इस तरह से लिखा जाएगा, probability of A3 given that A2 intersection A1, A2 intersection A1, इधर बेसिकली इस तरह से ब्रैकेट आप लगाएं तो बेहतर होगा क्योंकि कंफ्यूजन जो है वो हो सकती है। यहाँ पे आपको ब्रैकेट लगाना चाहिए क्योंकि अब ये probability आपको जो है वो ये ऑलरेडी probability आपको पता है, ठीक है, आ, कि ए टू की probability आपको पता है, ए वन की probability आपको पता है। तो जो A three, A three given that A two intersection A one की probability होगी वो आएगी आपके पास 93 ओवर 98, ठीक है। तो अब यहाँ से आपको फाइंड क्या करनी है, probability that सारे जो है वो सही वर्क करेंगे, तो वो क्या होगा, probability of A one intersection A two intersection A three. अब यहाँ पे जो है ना ये रूल मैंने आपको सॉरी बताया नहीं, ये वाला रूल मैं आपको इसका फॉर्मूला पहले बता देता हूँ। ये रूल होता है intersection का, इसको चेन रूल कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये तीन के लिए, पहले दो के लिए बताया है, ठीक है, खाली बी intersection सी निकालना है, तो क्या होगा, probability of B dot probability of C given B. कैसे, हमने कल देखा था कि probability of A given B जो है वो बराबर, कल देखा था या नहीं देखा था पता नहीं, मुझे याद नहीं है, अब मैं बता देता हूँ Conditional probability का फार्मूला, Conditional probability का फार्मूला यहाँ पे मैं बता देता हूँ। हाँ, ये Conditional probability का फार्मूला होता है कि अगर आपको फॉर इंस्टेंस एक probability गिवन है, फॉर इंस्टेंस आपको गिवन है ए की probability, ठीक है, ए की, और बी आपने निकालना है, गिवन that ए जो है आपके पास है ऑलरेडी, तो उसका फार्मूला होता है P of A intersection B divided by P of A, ठीक है, ये फार्मूला होता है। ये तो उस केस में कि आपके पास अगर सिर्फ दो, अ, दो इवेंट्स हैं बी और ए, ठीक है, अगर आपके पास तीन आ जाएं, चार आ जाएं, तो फिर जो है वो फार्मूला हम देखेंगे कैसे आ, काम करेगा, ठीक है। तो यहीं से हम ये लिख सकते हैं कि P of A intersection B is equals to P of A times P of B given A, ठीक है ना। इसको सिंपल यहाँ पे मल्टीप्लाई करवा दूंगा तो मेरे पास इस ये आ जाएगा इस तरह से, ठीक है। सिमिलरली अब हमारे पास अगर आप चलें एक ये प्रॉब्लम भी देख लेते हैं पहले छोटा सा। Consider rolling a fair dice, let A and B be the events that the outcomes are an odd number, that is A equals 135। जाहिर सी बात है ऑड नंबर्स क्या क्या हो सकते हैं, 1, 3 और 5 डाइस के अंदर टोटल 6 नंबर होते हैं, ऑड ये होंगे, एंड एटमोस्ट 3। और आ, दो बातें कही हैं अब इसमें ना। पहली बात क्या कही है कि एक जो डाइस है उसको रोल किया है, तो ए एंड बी जो है वो दो इवेंट्स हैं। ए क्या इवेंट है, ए इवेंट है कि ये आपके पास जो नंबर आ रहा है, अपीयर हो रहा है, वो एक ऑड नंबर हो। दूसरी बात क्या कही है, एंड एटमोस्ट 3, यानी ज्यादा से ज्यादा जो है वो 3 आए। तो क्या मतलब है, 1 भी आ सकता है, 2 भी आ सकता है, 3 भी आ सकता है, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा 3, क्योंकि एटमोस्ट 3 कहा है। तो एटमोस्ट 3 का मतलब ये है कि 1 भी आ सकता है, 3 से छोटा भी आ सकता है, तो 1 भी आ सकता है, 2 भी आ सकता है, 3 भी आ सकता है। तो ये इवेंट आपके पास है, ठीक है। What are P of A and P of B, यानी प्रोबेबिलिटीज क्या होंगी इसकी।
ठीक है, इसकी और इसकी आने की क्या probability होगी। तो जाहिर सी बात है आपके पास यहाँ पे, अ, जो पॉसिबल आउटकम्स कितने हैं, तीन है, ठीक है। तो ये आपके पास प्रोबेबिलिटी ऑफ ए हो जाएगा three divide by total possible outcomes कितने हैं, टोटल पॉसिबल आउटकम्स आपके पास हैं सिक्स, क्योंकि जाहिर है one two three four five six ये टोटल पॉसिबल आउटकम्स है डाइस को रोल करने में। और यहाँ पे जो एक्सपेक्टेड आउटकम आपके पास है वन थ्री फाइव उसने मांगा है, तो टोटल तीन ही फिगर्स है ना आपके पास, तो ये probability आपके पास हो जाएगी half. Similarly P of B की probability भी, क्योंकि यहाँ पे तीन आउटकम्स हैं, तो three over six equals to half, ठीक है। ये probability आपके पास पी ऑफ ए और पी ऑफ बी आ गई। अब इसने कहा what is the probability P of A intersection B, ठीक है। तो अब P of A intersection B, अब देखें इन दोनों में, इन दोनों में ए आपके पास है वन थ्री फाइव, ठीक है, बी आपके पास है वन टू थ्री, तो इन दोनों में कॉमन क्या क्या है, यानी ए intersection बी अगर मैं निकालना चाहूँ इन दोनों सेट्स में से तो क्या आएगा, ये बिल्कुल बेसिक सेट थ्योरी है, वन और थ्री आएंगे। अगर मैं ए intersection बी निकालूं, इसमें कॉमन वन है और थ्री कॉमन है दोनों में, ठीक है, तो ये दो एलिमेंट्स आ गए, तो probability क्या होगी इसकी, टू बाई सिक्स हो जाएगी, यानी कि वन बाई थ्री, ठीक है। तो ये probability of A intersection B आ गई। अब probability of A intersection B अगर आपके पास आ गई तो आप easily probability of A given B भी निकाल सकते हैं, probability of B given A भी निकाल सकते हैं, क्योंकि आपके पास P of A and P of B already आ चुका हुआ है, ठीक है। तो probability of A given B क्या होगा, ये बराबर होगा probability of A intersection B divide by probability of B. इसका मतलब क्या है basically probability of A given B का, इसका मतलब ये है कि बी अकर हो चुका है, सही है, जो बी इवेंट जो है ना ये अकर हो चुका है, तो ए के होने की क्या probability होगी और जो बी के अकर होने की जो probability है वो हमारे पास है ऑलरेडी, सही है। तो ये बेसिकली हम निकाल रहे हैं। तो जाहिर है पी ऑफ बी की probability हमारे पास है, ठीक है, इन दोनों के intersection भी है हमारे पास, तो हमारे पास ये ए intersection बी क्या है वन ओवर थ्री और प्रोबेबिलिटी ऑफ बी क्या है वन ओवर टू, तो यहाँ से आ जाएगा टू ओवर थ्री, ठीक है। और अगर इवेंट इंडिपेंडेंट है तो P of A given B जो है वो इक्वल आना चाहिए पी ऑफ ए के, and P of B given A जो है वो इक्वल आना चाहिए पी ऑफ बी के, अगर इंडिपेंडेंट इवेंट है। अगर ऐसा नहीं आ रहा तो ये समझें कि ये इवेंट इंडिपेंडेंट नहीं है, ठीक है, ये डिपेंडेंट इवेंट्स हैं। अगर ऐसा नहीं हुआ तो ठीक है, अगर इंडिपेंडेंट इवेंट्स हैं तो ऐसा होना चाहिए लाजमी फॉर इंडिपेंडेंट इवेंट्स, ठीक है।
अच्छा, उसके बाद हमारे पास ये, हाँ ये है union का, कि अगर हमने A union, for example probability of हमने निकालना है, probability of A union B union C union dot dot dot, मतलब बहुत सारे हैं, तो उसका ये फॉर्मूला है probability of A one given B plus probability of A two given B, हाँ sorry A N given B है ये, आ, ये इस तरह से है, probability of union A N given B, मैंने गलती से वो लिखा था, ये ए एन गिवन बी है। तो ये क्या होगा, probability of A one given B, probability of plus probability of A two given B dot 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 plus probability of A N given B, ठीक है। ये प्रॉब्लम्स आएंगे तो हम उसमें देखेंगे कि किस तरह से ये यूज होंगे बेसिकली, ठीक है। अच्छा, आ, उसके बाद ये पहले ये प्रॉब्लम कर लेते हैं हम, ये बड़ा अच्छा प्रॉब्लम है ये भी। इस तरह के प्रॉब्लम्स मतलब, आ, बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं इसी टाइप के, आपको मेडिसिन में भी नजर आएंगे इस तरह के प्रॉब्लम्स, मेडिसिन के क्वेश्चंस भी होते हैं इसमें और डिजीज के क्वेश्चंस भी होते हैं, ऑलमोस्ट सेम ही इसी तरह के होते हैं, ठीक है। अब देखें 90% ऑफ फ्लाइट्स डिपार्ट ऑन टाइम, ठीक है, तो probability of departing flights on time जो है आपके पास 0.9 हो गया। 80% of flights arrive on time, probability of arrival जो है आपके पास 0.8 हो गया, ठीक है। Given that a flight departed on time, अच्छा एक मिनट, ये मैंने मिस कर दिया, हाँ, and 75% flights depart and arrive on time, मतलब कि इनका intersection जो है वो भी आपको गिवन है, ए intersection डी क्या गिवन है 0.75, ठीक है ना। ये देखें, ये, ये, ये वो, वो probability है जो दोनों में कॉमन है, ठीक है, दोनों में कॉमन है। 75% flights depart and arrive on time, यानी ये कॉमन है, ठीक है, दोनों में। तो ये आपके पास probability of A intersection D यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब ये चीज आपके पास आ गई, निकालना क्या है, given that a flight departed on time, कि फ्लाइट डिपार्ट कर रही है टाइम पे, कर गई है, what is the probability that it will arrive on time, तो मतलब कि probability of A given D निकालना है आपको, ठीक है। Given that a flight departed on time, ठीक है, ये गिवन है कि फ्लाइट डिपार्ट कर गई टाइम पे, what is the probability it will arrive on time, ये आपको निकालना है ए गिवन डी, ठीक है। तो probability of A given D किसके बराबर होगा, probability of A intersection D जो आपको गिवन है and upon probability of D, दोनों आपको गिवन है, तो आप इजीली इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। 0.75 इनका intersection है एंड probability ऑफ डी क्या है, पॉइंट एट, सॉरी पॉइंट नाइन, ठीक है। तो ये आपके पास आ गया पॉइंट एट थ्री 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 यहाँ पे ये, ठीक है।
अच्छा, इसी तरह से आपके पास दूसरा भी आप निकाल सकते हैं, probability given that the flight arrived on time, what is the probability that it will depart. जाहिर सी बात है अब इन्होंने क्या मांगा है, डी गिवन है, ठीक है, डी गिवन है मांगा है, given that flight arrived on time, ये चीज अब गिवन है तो अब ये यहाँ पे आ गया। तो अब फॉर्मूला क्या हुआ, ऊपर तो वही आएगा intersection बी, नीचे चेंज हो जाएगा probability ऑफ ए आ जाएगा। ये वाली जो चीज होती है इसकी probability यहाँ आती है, तो ये हो जाएगा क्या आपके पास point seven five divide by point eight, ठीक है, ये आपके पास यहाँ से ये आंसर आ जाएगा। उसके बाद है are departing and arriving on time independent events. अब आपको चेक करना पड़ेगा क्या probability of A given D जो है वो probability ऑफ ए के बराबर है, probability of D given A जो है वो probability ऑफ डी के बराबर है। अगर ऐसा है तो ठीक है, ये इंडिपेंडेंट है, अगर ऐसा नहीं है तो फिर ये इंडिपेंडेंट नहीं है बल्कि डिपेंडेंट है, ठीक है। तो हम चेक कर लेते हैं यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं probability of A given D कितना आया, point eight three three three, ठीक है, जबकि probability ऑफ ए कितना था, पॉइंट नाइन था। तो क्या ये बराबर है? नहीं है, मतलब कि इंडिपेंडेंट नहीं है, ठीक है। इसी तरह ये भी चेक कर लें, ये पॉइंट एट था और ये जो है point nine three seven five आ रहा है, तो इसका मतलब ये इंडिपेंडेंट नहीं है इवेंट्स, ठीक है। और इंडिपेंडेंट अगर नहीं है तो फिर ये चीज सेटिस्फाई नहीं करेगी, क्योंकि ये जो हमने पढ़ा था कल सिर्फ इंडिपेंडेंट इवेंट्स की सूरत में होता है ना, ये P of A times P of B, ठीक है। अच्छा अब देखें, applying 1.6 to 3 events as follow. 1.6 क्या है, कोई इक्वेशन होगी, मे बी यहाँ कहीं होगी या यहाँ कहीं होगी, बहरहाल ठीक है। अब तीन इवेंट्स अगर आपके पास हैं तो आप इसको इस तरह से कर सकते हैं, P of A intersection B intersection C. तो इसका मतलब क्या होगा, P of A intersection B intersection C का मतलब क्या हुआ, P of A dot P of B intersection C given A. इसको जो है ना तरीका असल में ये होता है लिखने का, आप लोग ऐसे लिखें तो कंफ्यूजन नहीं होगी, क्योंकि ऐसे इसमें ऐसा लग रहा होता है जैसे ये B intersection C given A है, ठीक है, ऐसा भी तो हो सकता था ना, लेकिन ये, ये होता है basically B intersection C given that A has occurred, ठीक है। तो ये इस तरह से लिखा जा सकता है। ये तीनों इक्वालिटीज मतलब कि एक ही मीनिंग दे रही हैं आपको। Similarly P of B intersection C मैंने बताया ये कैसे आता है, यहाँ से ये चीज़ मैंने आपको बता दी। B intersection C given A होगा तो क्या होगा, अब देखें आपके पास अगर ये है probability of B intersection C given A, ठीक है, ये किसके बराबर है, probability of B given A, ठीक है, dot probability of C given A intersection B, ठीक है, ये इक्वालिटी। इसी तरह इस चेन रूल को हम जनरलाइज कर सकते हैं। अगर हमारे पास तीन से ज़्यादा इवेंट्स हैं यानी एन इवेंट्स हैं तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, थ्री इवेंट्स के केस में हम इसको ऐसे लिख सकते हैं। अच्छा, इसको हमने देख लिया था, ये probability कैसे आई, ये probability कैसे आई, ये probability कैसे आई। उसके बाद हमने ज़रा ऊपर चेन रूल को देखना था तो हम ऊपर चले गए थे। तो अब यहाँ से आपने चेन रूल देख लिया तो चेन रूल यहाँ से इस तरह से अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। ये probability हमें पता है, ये probability हमें पता है, ये probability हमें पता है, तो हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा इसका, ठीक है। अच्छा, इसके बाद है law of total probability. Law of total probability क्या कहता है आपको? bayes rule भी शायद आपने कभी पढ़ा हो यहाँ पे, आ, एक मिनट, इस लेक्चर में शायद होगा, ये कंडीशनल है, ये bayes rule है आपके पास, ठीक है। P of B given A is equals to P of A given B times P of B upon P of A। एक ये फॉर्मूला भी, एक तो हमने ये फॉर्मूला देखा था P of B given A is equals to P of A intersection B divided by P of A। अब P of A intersection B, अब देखें P of A given B किसके बराबर होता है, P of A given B, ये भी तो इसी के बराबर होता है, P of A intersection B upon P of B। तो क्या मैं इन दोनों को कंबाइन कर सकता हूँ? P of A intersection B, अगर मैं इसको यूं इक्वेट कर दूं, यहाँ से P of A intersection B निकालूं मैं, तो ये क्या आएगा, P of A multiply by P of B given A, ठीक है। और यहाँ से भी क्या आएगा, P of A intersection B, यहाँ से आएगा P of A given B times P of B। तो अब देखें यह भी P of A intersection B, ये भी, तो इन दोनों को इक्वेट कर सकता हूँ मैं, इन दोनों को, तो यहाँ पे इक्वेट कर देते हैं P of A dot P of B given A equals to P of A given B dot P of B. और अगर मैं इस पी ऑफ ए को यहाँ नीचे मूव कर दूँ, यहाँ से हटा के, यहाँ से हटा के अगर मैं यहाँ मूव कर दूँ नीचे, तो ये पी ऑफ ए आ जाएगा और ये मेरे पास bayes rule बन जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये हो गया प्रॉब्लम हमारा। आप देखें यहाँ पे A and B are two events, अब दो इवेंट्स हैं ए और बी, ठीक है, with P of A intersection B complement. अब देखें इसका क्या मतलब है, P of A intersection B complement, इसको जरा समझें। ये आपके पास है ए, ये आपके पास है बी, ठीक है। अब देखें ए intersection बी complement, पहले तो ये देखें कि बी का complement से क्या मुराद होगा, ठीक है। ये एरिया क्या होगा, अच्छा पहले चलें इसको, इसको जरा नहीं, इसको मैं बैक करता हूँ। आ, पहले ये देख लें ये कौन सा एरिया है, ये है ए intersection बी, ठीक है। अच्छा ये intersection बी है और ये, ये पूरा एरिया जो है, अगर मैं ये वाला पूरा एरिया देखूं, ये पूरा एरिया मेरे पास ए है, ठीक है। तो अब ये है ए intersection बी complement, यानी बी complement कौन सा एरिया होगा जो कि बी में नहीं है, जो बी के बाहर है। तो बी के बाहर कौन सा एरिया है, ये वाला एरिया है, ठीक है ना। बाकी ये वाला एरिया सारा बी के अंदर फॉल कर रहा है ना, ये, ये वाला सारा बी के अंदर फॉल कर रहा है ये, ठीक है। तो ये वाला एरिया जो है मेरे पास जो है, जो मैंने शेड किया अभी, ये सारा एरिया आपके पास क्या होगा, बी complement होगा, ठीक है। और अब बी complement तो खैर इससे बाहर का एरिया भी होगा, क्योंकि बी complement है, ये वाला एरिया भी होगा, ठीक है, ये सारा एरिया भी होगा। अगर मैं ये बॉक्स बनाऊं तो ये सारा एरिया भी बी complement में शामिल है, ठीक है ना। क्योंकि complement का मतलब क्या होता है कि universal set minus that set, ठीक है, जिसका complement ले रहे हैं।
लेकिन इसने कहा है ए intersection बी complement, कि ए और बी complement में क्या कॉमन है, तो वो सिर्फ क्या है, ये रीजन है, ठीक है ना, क्योंकि ए इसी रीजन में फॉल कर रहा है और बी complement भी ये बी complement का रीजन, बी complement भी है इस रीजन में, तो कॉमन रीजन सिर्फ ए और बी complement का क्या है, ये वाला रीजन है। तो हमारे पास ये रीजन हो जाएगा, इसकी probability दी हुई है 0.35, ठीक है, सिर्फ इस रीजन की, ठीक है। Similarly probability of A complement intersection B, वो भी इसी तरह से वाइस वर्सा हो जाएगा, सिर्फ ये वाला एरिया आपके पास जो है वो probability of A complement intersection B आएगा। ये बात आपको क्लियर हुई कि कैसे आ रहा है ये एरिया, किसी को कंफ्यूजन तो नहीं है इसमें, ठीक है। उसके बाद कह रहा है and probability of A union B equals to 0.61। तो probability of A union B बराबर होता है probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B. तो मैं ये निकाल सकता हूँ अगर मैं इसको इधर मूव कर दूं और यहाँ पर कर दूं probability of A plus probability of B minus probability of A union B, ठीक है। तो ये मेरे पास निकल आएगा ये वाला रीजन जो intersection वाला रीजन है। probability ऑफ ए कितना है 0.35, probability ऑफ बी कितना है 0.15, minus probability of A intersection B कितना है, sorry A union B 0.61। एक minute, probability of A union B हमारे पास है probability of A plus probability of B, तो probability of A plus probability of B क्या होगी, 0.35 प्लस 0.15, यानी probability of A plus probability of B आपके पास होगी 0.50, ठीक है। और probability of A union B ये आपको गिवन है 0.61, ठीक है। अच्छा ठीक है, मतलब कि ए union बी का मतलब क्या हुआ, इस पूरे की probability आपको गिवन है ना। ए union बी का मतलब ये हुआ इस पूरे रीजन की probability आपको गिवन है, ठीक है। तो अब आपके पास इस रीजन की probability आ चुकी है, सिर्फ इस रीजन की, ठीक है, एंड इस रीजन की। तो मैं अगर पूरे रीजन की probability में से ये दोनों रीजन माइनस कर दूं तो मेरे पास क्या आ जाएगा, zero point six one minus zero point five one, ये आ जाए 0.50, तो ये intersection आ जाएगा 0.11, ठीक है, जो कि ये हमारे पास आ गया। तो वेन डायग्राम के थ्रू भी हम इसको सॉल्व कर सकते हैं इजीली, ठीक है। और जाहिर सी बात है 0.61 ये है, तो इसके बाहर क्या होगा, 0.39 होगा, क्योंकि टोटल probability 1 होती है। तो 1 माइनस 0.61 हम करेंगे तो 0.39 आएगा। तो ये जो probability होगी ये वाली, इसको मैं बल्कि शेड करता हूँ रेड से, ये वाली ये होगी 0.39, ठीक है।